रायसिंह नगर में पुलिस ने सीमा सुरक्षा बल के जवानों के साथ संयुक्त रूप से कार्रवाई करते हुए हजारों की संख्या में नशीली गोलियां बरामद की है। आरोपी के कब्जे से करीब पच्चीस हजार नशीली गोलियां जब्त की गई। सीमा सुरक्षा बल और पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए नशा तस्कर को गिरफ्तार किया। आरोपी के कब्जे से पच्चीस हजार नशीली गोलियां बरामद की गई है। कार्रवाई के दौरान एक आरोपी मौके से फरार हो गया, जिसकी पुलिस तलाश कर रही है। थाना प्रभारी पुष्पेंद्र सिंह ने बताया कि देर रात मुखबिर की सूचना पर BSF और पुलिस की ओर से संयुक्त तौर पर नाकाबंदी की गई थी। नाकाबंदी के दौरान दो बाइक सवार युवकों को रुकने का इशारा किया गया। पुलिस टीम को देखकर एक बाइक सवार आरोपी मौके से फरार हो गया, जबकि दूसरे आरोपी को पुलिस ने पकड़ लिया। आरोपी के पास बरामद कट्टे में पच्चीस हजार नशीली ट्रामाडोल गोलियां बरामद की गई हैं।